हे रजुलम करे मेरे मामा ने हो सब गांठ जत्म की खोल गया और कहने लगे क्या तेरे माँ बेटे ने जोग दिलावे राज में उल्लू बोल गया रज में उल्लू बोल गया रज में उल्लू बोल गया आज मैं उल्लू हो बोल गया सभी कलाकारों का मनोवल बढ़ा रहे हैं मेरे बड़े भाई सुरेंदर जी अटाली से मैं उनका भी बहुत बहुत दिल की गहराईयों से आभार वेक्ट करता हूं आएए नंबर पहली बात में कैसेर क्यावत आदिया भाहुता है जुक कहने लगे गोंपी जंद कि जुलम करें मेरे मामाने सब गांठ चतन की खोल गया और कह दिया कि मा बेटे में जोग दिलावे राज में उल्लू बोल गया पहली कली मैं किस प्रकार से समझाने लगे कि मेरी मां के सर पे तो ममता का भूत सबार है वो तो मुझे खोड़ा नहीं चाती लेकिन मेरे मामा को तो एक बार सोचना से ये था कि मेरे बिना इस धारा दगरी का क्या होगा मेरी परजा का क्या होगा आईए क्या कहते हैं जर्ण सुणेगा पहली कली मैं ये रहा दन्यवाद राज दन्यवाद मेरे मामा जी रहे दन्यवाद मेरे मामा जी रहे नेरी पाई मात भगवन ने अपना नास करे डोल ले महारा आग्या वन्स मिटावन ने अरी मात तु मुझे को जोग दीवावे अभी बारे तन्यवाद मेरे बिनकुण आवेगा यहाँ कन्या दान करावन ने कन्या दान करावन ने जोगत बाबे राज में उल्लूह बोल गया इस रागणी पर खुशो करके भाई सौनु तेवतिया जी और भाई योगेंदर यादब जी खेड की डॉला से जो ग्यारा से रागणी पर खुशो करके देते हैं मैं चाहूंगा एक जोड़ा ताली बजा करके सम्मान होजा जोड़ा ताली बहुत बहुत धन्यवाद जोग धरट करने के बाद में मेरी बेटियों की साधी कौन करेगा क्या कहती है जरा सुनियागा दूसरी गली में कोई पोता ना चननी तेरे कैसे खेवा तिर जागा तेरा जुलम देखके मैया सूरज उलटा फिर जागा ये लोरी देद पाला था मैं लोरी देद पाला था मैं अज सारा लाड बिखर जागा सर प्रण कर रही बतायों कैसे जानने खर जागा ओ हा रही आसमान भी गिर जागा रही आसमान भी गिर जागा रही अर्य मा बेठे ने जोग दिगावे राज में उल्लू बोल गया राज में उल्लू बोल गया बाई पिंटू जी बाई मौनू जी और जो खेडी कला से हमारे सभी बाई सुरेश चेरमेंजी गोटे जी सौनू पंडिच जी तमाम खेडी कला की सरदारी युवा टीम यहां पहुंची है और भाई रिंकू तबर जी आप सभी की तरफ से जो 1100 रुपे दे करके सम्मान किया जा रहा है एक बस जोड़दा ताली बजा करके सम्मान होजा जोड़दा ताली और आईए कैसे क्या बता है प्रकार से अपनी मा को समझाते हैं और क्या कहते हैं कि मा आज तुमने मुझे कहीं का भी नहीं छोड़ा मुझे ना घर का छोड़ा ना घाट का छोड़ा आईए क्या कह दिया जरा तुमनेगा ओ मात का लिया गया सीस पैं मात का लिया गया सीस पैं किसी काम का ना छोड़ा गंगा जमना पासमीर में किसी दहाम का ना छोड़ा ओ किसी दहाम का ना छोड़ा येरा पूजा पाठ करूं दो वक्ता भजन ना मका ना छोड़ा रजधानी का मेरा जधानी का राजा था था मैं सहर गाम का ना छोड़ा सहर गाम का ना छोड़ा रहे किसी का मका ना छोड़ा रहे और किसी का मका ना छोड़ा आज अमरत मैरे श भॉले गया मा बेटे ने चोग जबाते राज में उल्लू बोल गया राज में उल्लू बोल गया मेरे बहुती आदरनी आजीज यसपाल जी गड़ खेडा निवासी जो सोरो पे दे करके हमारी पार्टी का सम्मान करते हैं मैं यसपाल जी का बहुत बधनेवाद करता हूँ बहुती अजीज हैं और बहुती ही खुश मिजाज हैं जो सोरो पे दे करके हमारी पार्टी का सम्मान करते हैं उनके लिए बार बधनेवाद करेंगे कि हम इस लीड को थोड़ा पीछे रखो वरना मेरा मूँ तूट जाएगा ना ऐसी कोई बात नहीं होगी चंता ना थोड़ा सा थेहान रखें आए गुरुजी जिए इसमें आज कोई जनम लेगा कल को किसी इंसान की इम्रत्यू हो जाएगी ये किसी के हाथ में नहीं होता ये भगवान के हाथ में होता है तू मुझे अमर कराना चाहती है मा लेकिन मैं अमर होने वाला नहीं हूँ आए क्या कहते हैं अन्तिम कली में दूहुने पर दूहुने पर ले चान लेगी रहें दूहुने पर लेचान लेगी के नेरी पदल दे खोड़ गुरूूू। दरवारों में बुलवाता तो जल्दी आता दोड गुरू तेरा तेरी समझ में आजाती ते इब कर देता दोड गुरू पीरू कहे उस इश्वर से तो लेता नाता जोड गुरू तो लेता नाता जोड पर भुरू ओहारे गौरी संकर गौड गुरूरे गौरी संकर न्यू छंद काटे पे तोले गया मा बेटे ने जोग दिलावे राज में उल्लू बोल गया राज में उल्लू बोल गया मा बेटे ने जोग दिलावे राज में उल्लू बोल गया मा बेटे ने जोग दिलावे राज में उल्लू बोल गया